क्या आपको पताई कि दूद में प्रोटीन, केलसियम, विटामीन, मिनरल्स, कार्बोहेडरेट, वसा, खनीज लवन और पानी, ये सारी चीजे दूद में होती है मतलब अगर आपको कुछ खाने पीने को ना भी मिले, लेकिन बस दूद मिलता रहे, तो आप जिन्दा बने रहोगे और आपके हिल्थ भी ठिक टाक होगी, आपका चेहरा भी हमेसा चमकता रहेगा, सरीर में अंदर की एनरजी बनने लगेगी इसलिए जब एक बच्चा पेदा होता है, तो इस टार्टिंग के दो तिन सालों तक उसे केवल मा का दूदी पिलाया जाता है और आप उस बच्चे के चेहरे को देखोगे, तो ना पिंपल ना ओिली स्किन, सिर्प और सिर्प एक चमकदार स्किन होती है अगर कोई इनसान किसी चीज से जिन्दा रहे सकता है, तो इसका एक ही मतलब है कि वो चीज अमरित के समान है और हमारे आयूरवेद में दूद को अमरित के समान माना गया है लेकिन ये बात तो आप भी जानते हैं कि दुनिया में सारा खेल टेकनिक का होता है जो इनसान सही टेकनिक जानता है वो सबसे आगे निकल जाता है फ़र किसी प्रकार दूध पिने का भी एक तरीका होता है वरना दूद अमरत की जगध जहर का भी काम करता है यसी कोई भी चीज जो जिन्दा प्राणियों से हमें मिलती है उसमें जितना अमरित होता है उतना ही जहर भी होता है जैसे सहत को अगर घीं के साथ खा लिया जाए तो सहत घीं के साथ केमिकल रियक्षन करके जहर बना देती है और ऐसा ही कुछ दूद के साथ भी होता है सायद आपको तो ये भी पता नहीं होगा कि दूद आपकी बोडी के लिए बना भी है या नहीं बोडी बनाने के लिए दूद और अंडा एक साथ लेना चाहिए या नहीं दूद को इस्तमाल करके कैसे चहरे पे चमक आ सकती है कैसे आप हेल्थी रह सकते हैं बस वीडियो को आखिरी तक देखना, आज के बाद आप जितना भी दूद पिएंगे, वो सारा का सारा आपके बोडी को लगने लगेगा, दूद में सबसे ज़्यादा केलसियम और प्रोटीन होता है, अगर दूद को सहीं तरीके से लिया जाए, तो डाइजेशन सिस्टम काफी स्ट्रोंग होता है, दूद पीने से दिमाग भी एक्टिवेट होता है, दूद में केसिन नाम का प्रोटीन होता है, जो मसल्स बिल्डिंग और स्किन केर में काफी फाइदा करता है, और ये बात तो आप भी जानते हो कि हमारी हड़ियां केलसियम से बनी होती है, और दूद में भर-भर के केलसियम होता है, इसलिए जो इनसान रेगुलर दूद पीता है, उसके हड़ि में जान होती है, और जब हड़ी में जान होगी तो उसके अपर मसल्स भी तेजी से बनेंगे लगभग एक गिलास दूद में 200 मिलीग्राम केलसियम होता है और एक नॉर्मल इंसान को दिन भर में केवल 1000 मिलीग्राम के जरूरत होती है और आधा केलसियम तो बाकी चीजों से पूरा होई जाता है इसलिए रोज दो गिलास दूद बिलकुल परफेक्ट होता है हाँ अगर आप जीम या वर्काउट करते हो या वजन बढ़ाना चाहते हो तो रोज तीन गिलास दूद ले सकते हो लेकिन अगर आप एक साथ तीन गिलास दूद पीते हो तो सायद आपके पेट में दस्त या गेस की समस्या बन सकती है इसलिए आप बात आती है कि दूद कब और कितना पिना चीए देखो वेसे तो अगर आप यंग हो और आपको कोई बिमारी नहीं है तो आप किसी भी समय दूद पी सकते हो लेकिन रात के समय दूद पीना रामबान होता है क्योंकि रात के समय जब हम गेहरी निन में सो रहे होते हैं तो हमारी बोडी मसल्स रिकोवरी करती है और अगर बोडी में दूद रहेगा तो हमारी बोडी को सारे पोसकत्तव मिल जाएंगे लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिने गेहरी निन नहीं आती तो उनके लिए भी दूद रामबान इलाज होता है आपने देखा होगा जब कोई छोटा बच्चा रो रहा होता है तो उसकी माँ उसे दूद पिला देती है और फिर वो बच्चा सो जाता है क्योंकि दूद में ट्रेप्टोफिन नाम का एक एमिनो एसिट पाया जाता है जो हमारे दिमाग के निवरांस को सान तकर देता है और हमें नीन्द आ जाती है लेकिन कभी भी रात को सोने से पहले ठंडा दूद नहीं पीना चीए क्योंकि दूद वेसे भी बहुत हेवी होता है और अगर आपने सोने से पहले ठंडा दूद या फ्रीज वाला दूद पी लिया तो अगली सुबह पेट दर्द या उल्टी दस्त भी हो सकते हैं और जादा गरम दूद भी हिल्ट के लिए अच्छा नहीं होता है हलका गुनगुना दूद पेट के लिए सबसे अच्छा होता है ये आसानी से पज भी जाता है और हलका गरम दूद पीने से निंद भी अच्छे आती है बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि गाय का दूद अच्छा होता है या भेस का दूद एक गलती जो बहुत से लोग करते हैं, खाने के तुरंत बाद दूद पी लेना, देखो यार अगर खाना खाने के तुरंत बाद आप दूद पी लेंगे, तो हमारे डाइजेशन सिस्टम पर ज्यादा प्रेसर आ जाएगा, और एसी कंडिसन में डाइजेशन सिस्टम गुस्स हो जाएगा, और फिर दस्त, कबज, गेस और खटी डगारे आने लगेगी, इसलिए खाना खाने के दो तिन घंटे बाद दूद पीना चीए, और एक चीज ये कि कभी भी खाली पेट दूद नहीं पीना चीए, हाँ अगर आपका डाइजेशन सिस्टम काफी स्ट्रोंग है किसी भी चीज को आसानी से पचा लेता है, तो आप खाली पेट दूद पी सकते हैं, लेकिन अगर आप ब्रेकफास्ट करने के बाद दूद पीएंगे, तो इसके ज़्यादा फाइदे होंगे, और जितना हो सके खटे फल, जैसे आम, संतरा, पाइना पल, इन चीजों के हर इंसान बनाना से पीता है, लेकिन अईरुवेत की अगर हम माने, तो दूद अपने आप में ही बहुत हेवी होता है, और उसके साथ केला या किसी फल को मिलाना कहीं से भी सही उप्सन नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं, और अपने ब तो आपकी बोडी में डाइबीटिस का खत्रा बढ़ सकता है, अगर मैं आपको सही बताऊं तो सकर एक मीठा जहर है, जो धीरे धीरे आपकी बोडी को खोकला कर देता है, इसलिए मैं तो यही कहूंगा कि आज सही सकर खाना छोड़ दो, और अगर मीठा खाने के आदत ये तो सकर की जगत देशी गुड़ खाओ, और आप बात करेंगे एक एक एसी चीज के वारे में जिसका आज तक सही सही सोलिशन किसी को भी पता नहीं है, आपने भी कभी न गभी जरूर सुना होगा, कि नोनवेच खाने के बाद या नोनवेच के साथ दूद नहीं पीना क्योंकि मचली के साथ दूद पीने से बोड़ी पर सपेध धब्डे पड़ जाता है, मैंने भी बहुत रिसर्च की लेकिन एसा कोई साइंटिफिक प्रूप नहीं मिला, लेकिन फिर भी हमारे पूरवच जो कुछ भी कहते थे, वो बास सौटा का सहीं होती थी, इसलिए नो इसलिए कभी भी दोनों को एक साथ मत खाना, और हाँ दूद से हमारी तवचा भी चमक जाती है, यानि कि इसकिन के लिए दूद सबसे बेस्ट ओप्सन माना जाता है, नमबर वन, कच्चा दूद और हल्दी, कच्चे दूद में हल्दी पाउडर को मिला लेना है, अब अपने चेहरे पे लगा के सर्कुलर मोशन में 2-3 मिनिट तक मसाच करना है, उसके बाद पानी से चेहरा धो ल सुख जाने पे चेहरे को पानी से धो लेना है, यह इसकिन को नेचुरल गलो देता है, और एकने पिमपल जैसी समस्याओं को भी कम करने में मदद करता है, नमबर थ्री, एकने से छुटकारा पाने में दूद मदद कार होता है, कच्चे दूद में मोजुद विटामिन ए मे skin healing properties और skin immune को बुष्ट करने के गुण होते हैं इसके साथ ही इसमें मोजूद minerals और lectic acid skin pores को अच्छी तरह clean कर देते हैं और एकने जैसी समस्याओं को रोकते हैं vitamin D की कमी एकने की समस्या का कारण बन सकते हैं यानि कि हमारे pimples का वही कच्चे दूद में vitamin D और अन्य vitamins की भरपूर मातरा पाई जाती है ये जो दर्द देने वाले pimples जो हमें होते हैं उसमें ये आपकी मदद कर सकता है और वीडियो में जाते जाते बस इतना ही बोलूँगा कि एक बर किसी अच्छे से hospital में जाके allergy test करा लेना क्योंकि अगर आपको लेक्टोस से allergy होगी तो फिर दूद आपके लिए जहेर का काम करेगा जैसे बोलीवूट की जानिमानी एक्टरेस सोनम कपूर और कियारा अडवानी इनको भी दूद से allergy है इसलिए ये लोग दूद नहीं पीते हैं अब कुछ वही लोग कच्चा दूद पी जाते हैं देखो यार माना की कच्चे दूद में बहुत सारे nutrition होते हैं लेकिन उसमें ज़्यादा बेक्टेरिया भी होते हैं इसलिए दूद को बढ़िया से उबाल करो और थोड़ा गुनगुना होने के बात पी लिया करो अगर गुनगुने दूद के साथ किस्मिस भी खा लोग है तो एक अलगी लेवल की energy आ जाएगी बस अपने digestion पे ध्यान रखो बाकी दबा के दूद पीओ कोई दिक्कत नहीं है और अगर इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना चेनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर देना फिर से लोटेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद